Hello everyone, welcome back to Gtech poly. कैसे हैं दोस्तों आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे एंड अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो एक बार सभी बच्चे सेशन को शेयर कर देंगे ताकि और भी बच्चे हमारे पास जुड़ पाएं, ठीक है। जल्दी से बच्चों सेशन को सभी शेयर कर दीजिए और एक बार कमेंट करके बता दीजिए मेरी आवाज सभी को आ रही है। Good evening everyone. चलिए बहुत अच्छे बच्चे जुड़ रहे हैं हमारे साथ, बहुत बढ़िया। बेटा आज हम Reasoning का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है Syllogism यानी न्याय निगमन। और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर बच्चों ये, जितने भी आपके competitive exams होते हैं सभी में reasoning का ये चैप्टर बहुत ज्यादा पूछा जाता है। और जिन्होंने reasoning पहले कभी नहीं पढ़ा है उनके लिए बिल्कुल नया चैप्टर है, तो बहुत आसान तरीके से आप समझते चलेंगे। इसीलिए आज मैं सब कुछ आपको बोर्ड पर लिख लिख करके समझाऊंगा बेटा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ध्यान से आपको समझते चलना है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। आरआरबी जेई में बेटा जो 2018 वाला एग्जाम हुआ था, इस अकेले चैप्टर से 6 से 7 क्वेश्चन आए थे, ठीक है, 6-7 क्वेश्चन आए थे इस अकेले से। सेम ऐसे ही आपके sscje में भी कम से कम 3-4 क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। और भी जितने कंपटीशन एग्जाम होते हैं सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है। और बेटा ये चैप्टर आपका कम से कम कम से कम 6 से 7 दिन चलेगा, काफी बड़ा चैप्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। मैं इसको आपको आसान से आसान तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूंगा, आपको पूरे फोकस के साथ ध्यान से चीजों को समझते चलना, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं बेटा बिना किसी देरी के। Syllogism यानी न्याय निगमन नया चैप्टर है, जस्ट स्टार्टिंग करने वाले हैं आज, इसकी पहला ही पार्ट हम आज इसका स्टार्ट करेंगे, सबसे पहला पार्ट, ठीक है। तो इसका Syllogism का पहला पार्ट है, तो सबसे पहले हम इसके टॉपिक्स देख लेते हैं, इसमें हमें कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं बच्चे। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है इसमें सबसे पहला बेटा Statement एंड Conclusion, यानी यहाँ पर कथन तथा निष्कर्ष वाले क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, कथन तथा निष्कर्ष वाले क्वेश्चन। यहाँ पर मैंने दूसरा टॉपिक लिखा है कॉन्सेप्ट ऑफ आइदर और, यानी कि या वाली स्थिति। तो आइदर और की कंडीशन, हालांकि ये क्वेश्चन भी आपके Statement एंड Conclusion के ही होते हैं, लेकिन Statement एंड Conclusion का ये अगला पार्ट हो गया जिसमें आइदर और की कंडीशन बनती है। तो आइदर और वाली कंडीशन पर बेस्ड आएंगे क्वेश्चन आपके इसमें। एक तो डायरेक्ट हो गए बेटा Statement Conclusion के, दूसरे आइदर और पे बेस्ड क्वेश्चन हो गए, और तीसरे बेटा पॉसिबिलिटी पर आधारित क्वेश्चन आते हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ पॉसिबिलिटी यानी संभावना पर आधारित क्वेश्चन। सबसे पहले अगर आप इस Statement और Conclusion का बेसिक कॉन्सेप्ट समझ गए, उसके बाद आपको आइदर और की कंडीशन और पॉसिबिलिटी की कंडीशन बहुत आसान लगेगी। अब से आगे जितने भी आपके चैप्टर आएंगे बहुत डिटेल में एकदम स्लोली पढ़ते चलेंगे, क्योंकि जितने भी चैप्टर आगे आने वाले हैं बेटा सभी आपके लॉजिकल reasoning और नॉन वर्बल reasoning वाले पार्ट आने वाले हैं, तो इनको बहुत स्लोली समझते चलेंगे, ठीक है। आपने शायद आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने पहले इसको नहीं पढ़ा होगा, तो ध्यान से आप समझते चलेंगे, ठीक। इसके बेटा रूल जो होते हैं क्वेश्चन को करने के दो रूल होते हैं, एक तो Venn Diagram होता है, दूसरा 100-50 Rule होता है।
आपने इससे पहला चैप्टर Venn Diagram पढ़ा था, तो आपको Venn Diagram के बारे में थोड़ा बहुत पता है। बस आपको यहाँ पर बताना यह है कि Venn Diagram का यूज करके Statement Conclusion के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने हैं। साथ में मैं आपको 150 Rule सिखाऊंगा। अगर मैं बात करूं मेरा फेवरेट इनमें से कौन सा है बच्चे, तो मुझे 150 Rule बहुत आसान लगता है, क्योंकि यहाँ पर आपको कोई डायग्राम नहीं बनाना, डायरेक्ट केवल 100 और 50 लिखते जाना है और आपको डायरेक्ट आंसर करना है। सेंटेंस आपके सामने 150 नंबर देते जाइए और आंसर बताइए डायरेक्टली। और Venn Diagram से क्वेश्चन में थोड़ा टाइम भी लग जाता है, कई बार क्वेश्चन हम गलत कर देते हैं क्योंकि एक ही क्वेश्चन के दो दो Venn Diagram बन जाते हैं, बहुत बार ऐसा होता है, तो वहां थोड़ी दिक्कत आ जाती है Venn Diagram से। लेकिन हम दोनों नियम सीखेंगे। फिलहाल पहले मैं आपको 150 Rule सिखाऊंगा, क्योंकि Venn Diagram आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पिछले चैप्टर में, तो यहाँ पर क्वेश्चन करके दिखा दूंगा Venn Diagram से, लेकिन ज्यादा फोकस करेंगे 150 पर, ठीक है। Venn Diagram में मुझे कोई नई चीज आपको बतानी नहीं है, जो पहले हमने पढ़ा था बस उसी को यहाँ पर अप्लाई करना है और क्वेश्चन का आंसर करना है। आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा आपको इसके क्वेश्चन दिखा दूंगा बच्चे क्वेश्चन किस तरह के पूछता है। इसमें एक झलक क्वेश्चन पर देख लीजिए, इसमें क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जाते हैं ताकि आपको ये पता रहे क्वेश्चन किस तरह के आ रहे हैं, ठीक है। पहले एक बार बेटा क्वेश्चन देख लीजिए। हाँ बेटा, अर्थक्वेक की क्लास के बारे में बताएंगे बच्चे। एक्चुअली अभी मौसम थोड़ा ठीक नहीं चल रहा है तो लाइट बहुत प्रॉब्लम कर रही थी, इसलिए आपके जो नया सब्जेक्ट स्टार्ट होने वाला था ना अर्थक्वेक, आज नहीं हुआ बट कल से जरूर हो जाएगा। और मैंने अभी आपका यूट्यूब वाला भी टाइम टेबल आपको अभी नहीं बताया, जिसमें मैं आपको थर्ड सेम की क्लास भी स्टार्ट करूंगा अभी, ठीक है, और साथ में फर्स्ट सेम को भी लेंगे, सब हो जाएगा। फिलहाल अभी 30 से 40 मिनट इस पर फोकस करेंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन बेटा इसमें आते हैं, ठीक है। पहले क्वेश्चन देख लो, फिर मैं टॉपिक समझाऊंगा तो आपको बेसिक आइडिया मिल जाएगा क्वेश्चन किस तरह के इस चैप्टर से बनते हैं। तो यहाँ लिखा है आपके सामने, कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथनों का तर्क संगत रूप से अनुसरण करता है। मतलब यहाँ पर क्या होगा बेटा, एक तो आपको कथन दिया जाएगा, इस तरह के क्वेश्चंस में क्या क्या देगा आपको, कथन दे रखे होंगे कथन, और साथ में निष्कर्ष देगा। विजिबल हो पा रहा है क्वेश्चन, कथन देगा और निष्कर्ष देगा। और यहाँ पर क्या है बेटा, कथन आपको जैसे दे दिए ये या निष्कर्ष दे दिए, तो आपसे ये कहेगा इनमें से कौन से ऐसे निष्कर्ष हैं जो इन कथन का अनुसरण करते हैं, मतलब इनको फॉलो करते हैं। जैसे कह दिया सभी मछलियां पक्षी हैं और कुछ मुर्गियां मछलियां हैं, तो निष्कर्ष कह रहा है कुछ मुर्गियां पंछी हैं, ये आपको बताना है। तो ये बताना है इस Statement को देख के कि ये निष्कर्ष जो है इनमें से दोनों में से कौन से Statement को फॉलो कर रहा है, किसका अनुसरण कर रहा है, पहले का केवल, केवल दूसरे का, पहले या दूसरे का, ना तो पहले का और ना ही दूसरे का, या पहले और दूसरे दोनों का। इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं। ये मैं आपको जस्ट अभी एक दिखा रहा हूँ, एक झलक, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नहीं दिख रहा नहीं, चलिए जूम कर देते हैं। मैं कहना ये चाह रहा था, जूम कर देते हैं क्वेश्चन, कोई बात नहीं, अब दिख जाएगा, नहीं दिख रहा तो।
अब दिख जाएगा बच्चे, बिल्कुल परेशान ना हो आप, ठीक है, अब दिख जाएगा। अभी दिखाई दे रहा है क्वेश्चन, देखिए मैं आपसे कह ये रहा था, क्वेश्चन दिख रहा है अब, मैं कह ये रहा था इस चैप्टर में, इस चैप्टर में बच्चे जो क्वेश्चन आपके आते हैं ना वो इस तरह से पूछेगा। इसमें आपको एक तो दे देता है बेटा, एक तो आपको यहाँ पर कथन दे रखा होता है, कथन, कथन यहाँ पर एक दो तीन चार जितने दे सकता है, और आपको निष्कर्ष देगा। कथन की बात करें तो Statement इसको अंग्रेजी में कहते हैं, यानी आपको Statement देगा, Statement, और साथ में आपको Conclusion दे रखे होंगे, Conclusion, ठीक है। आपको यहां से क्या देगा बेटा, Conclusion. समझ पा रहे हैं मेरी बात? तो आपको जो Statement दे रखे होंगे इनको ध्यान से पढ़ना है और Conclusion को देखना है। तो आपको बताना ये होता है कि इनमें से ऐसे कौन कौन से Conclusion है जो इनमें से किस किस Statement को फॉलो कर रहे हैं। जैसे पहला Statement ये है, पहला Statement, दूसरा Statement ये है। अब आपको ये पढ़ना है और ये बताना है, जैसे कुछ मुर्गियां पक्षी हैं, ठीक है, ये बताना था। तो आपको ये देखना है ये पहले अनुसरण के अनुसार कुछ मुर्गियां पक्षी हैं या दूसरे के अनुसार या दूसरे Statement के अनुसार कुछ मुर्गियां पक्षी हैं। कौन कौन से Statement को ये Conclusion फॉलो कर रहा है, पहले को, दूसरे को, या पहले को, यानी कि पहले या दूसरे को, या कोई से को नहीं कर रहा, किसको कर रहा है, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। मेरी बात समझ पा रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं बोल ये रहा हूँ Statement देगा, Conclusion देगा, ठीक है। आपसे ये कहेगा कि कौन सा निष्कर्ष जो है, इनमें से कौन सा निष्कर्ष जो है कथनों का तर्क संगत रूप से अनुसरण करता है, मतलब मैं कौन सा निष्कर्ष ऐसा है जो Statement को फॉलो कर रहा है, ये बताना होता है। मैं टॉपिक पर लेके चलता हूँ, फिर आपको क्वेश्चन समझ में आएंगे, ठीक है। पहले मैं समझाता हूँ आपको, मैं बस दिखा रहा था एक झलक, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं और ये क्वेश्चन बेटा जेई में बहुत पूछे जाते हैं। समझ पा रहे हैं मेरी बात? अब मैं सीधे टॉपिक पर लेके चलता हूँ, इन क्वेश्चंस को करते कैसे हैं सीख लेते हैं, ठीक है। जब सीख जाएंगे हम तो क्वेश्चन तो बहुत आसानी से कर पाएंगे सभी क्वेश्चंस को। समझ आए मेरी बात बेटा? अब चलिए पहले रूल पर देख लीजिए। अच्छा बी बताने लगे आंसर, आंसर बाद में बताएंगे, पहले रूल सीखेंगे। मैं यहाँ पर आपको एक बार नियम सिखा दूं। पहले मैं आपको 150 Rule सिखाने वाला हूं। तो देखिए कोई सा भी रूल हो जो आपका Syllogism होता है बेटा, जो आपका Syllogism होता है, ठीक है, जिसे न्याय निगमन कहते हैं। एक्चुअली इसमें जो आपको Statement दिए जाते हैं ना वो दो तरह के होते हैं। ध्यान से सुनेंगे मेरी बात। सबसे पहले आपको इतना पता रखना है कि इस तरह के इस चैप्टर में Statement दिए होंगे और Conclusion दिए होंगे, यानी कथन और निष्कर्ष दिए जाएंगे आपको। तो यहाँ पर आपको एक तो बेटा इस तरह के कुछ Statement होंगे जो यूनिवर्सल होंगे। कैसे होंगे? यूनिवर्सल। मेरी बात सुनना ध्यान से, इसको सार्वभौमिक कहते हैं, सार्वभौमिक बोलते हैं इनको, सार्वभौमिक, ठीक है। दूसरे बेटा कैसे होंगे? पार्टिकुलर। दोनों का मतलब समझाएंगे, पहले कॉन्सेप्ट एक बार क्लियर कर लें, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं बचेगा। कुछ ऐसे होंगे जो पार्टिकुलर होंगे। पार्टिकुलर मतलब कुछ विशेष रूप से जो होते हैं आपके, जिन्हें हम गैर गैर कहेंगे, गैर गैर सार्वभौमिक, गैर सार्वभौमिक कहेंगे। अब इसका मतलब क्या है, पहले मतलब सुन लीजिए।
सार्वभौमिक क्या होता है, गैर सार्वभौमिक क्या होता है। जैसे बच्चे कोई भी बात है, अगर कोई बात आपको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट अगर कोई बात श्योर दे दी, पूरे हंड्रेड परसेंट कोई बात श्योर है, तो इसका मतलब हो गया कि वो यूनिवर्सल Statement हो गया। जैसे मैंने कह दिया सभी ए बी है, मैंने क्या बोल दिया, मैंने कह दिया यहाँ पर सभी ए बी हैं, सभी ये क्या है बेटा, सभी ए बी हैं, ये मैंने कह दिया, यानी all all A R B मैंने ये बोल दिया। इसका मतलब यहाँ पर पूरी हंड्रेड परसेंट की बात कर रहा हूं, मैंने कंफर्म कर दिया कि सभी ए बी हैं, इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट श्योर बात है। वहीं अगर मैं कह देता कुछ ए बी हैं, मैं कह देता यहाँ पर कुछ ए बी हैं, इसका मतलब क्या हो गया, यानी कि some some A some A are B, मैंने कह दिया सम ए आर बी, यानी कुछ ए बी है। तो यहाँ पर पूरे हंड्रेड परसेंट हम श्योर नहीं है कि सभी ए बी है या नहीं, कुछ ए बी है, कुछ ए ऐसे हैं जो बी नहीं है, यानी इसमें क्या होगा, लेस देन हंड्रेड परसेंट। बेटा हंड्रेड परसेंट से कम श्योर होंगे, कम, ठीक है। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योर होंगे, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट से कम श्योर होंगे। अगर मैं बिल्कुल छोटे रूप में कहूँ बेटा, शॉर्ट टर्म में बोलूं, कैसे पहचानेंगे कौन से आपके यूनिवर्सल है कौन से आपके पार्टिकुलर है, तो यूनिवर्सल में दो चीज देखने को मिलेंगी आपकी, एक तो सभी देखने को मिलेगा, सभी, जहां कहीं भी सभी वर्ड आ जाए यानी ऑल लिखा जाए, ऑल समझ जाइए यूनिवर्सल की बात हो रही है। या फिर बेटा लिखा हुआ कोई नहीं, सीधे सीधे कह देगा कोई नहीं, कोई नहीं, यानी कि यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कह दिया कोई नहीं मतलब नो, ठीक है, नो, या तो ऑल कहेगा या नो कहेगा, ठीक है। इसमें क्या होगा बेटा, इसमें कुछ कहेगा, कुछ, यहाँ पर कुछ आएगा, कुछ का मतलब सम, ठीक है, सम आएगा, या फिर बेटा या फिर आएगा कुछ नहीं, कुछ नहीं, ठीक है, कुछ नहीं लिखा आएगा, कुछ नहीं, यानी कि सम नॉट, या लिखा आएगा यहाँ पर आपका सम नॉट. तो आप पहचान लीजिएगा सेंटेंस को देखकर कौन से यूनिवर्सल है और कौन से आपके यहाँ पर बच्चे, कौन से आपके पार्टिकुलर है, इतना समझ पाएंगे, ठीक है। हम बिल्कुल शुरू से लेकर चल रहे हैं, सौरभ राजपूत एकदम जीरो लेवल से लेकर चल रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल परेशान ना हो आप, बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर चलेंगे, ये समझ पा रहे हैं। Syllogism को दो पार्ट में बांटेंगे, यूनिवर्सल और पार्टिकुलर। यूनिवर्सल में ऑल वाला पार्ट और नो वाला पार्ट आएगा, इसमें कुछ और कुछ नहीं वाला पार्ट आएगा, यानी जिसमें हंड्रेड परसेंट श्योर है वो यूनिवर्सल हो गया, जिसमें आप हंड्रेड परसेंट से कम श्योर है वो आपका हो जाएगा बेटा दूसरा वाला पार्टिकुलर। यहाँ तक का बताइए, इतनी बात सभी बच्चों को समझ आ रही है? इतनी बात बेटा सभी को समझ आ रही है? मैं आपके सामने यहाँ पर कुछ, मैं कुछ बेटा यहाँ पर आपके सामने सेंटेंस लिखने जा रहा हूँ, आप इसमें बताइएगा। जैसे मैंने लिखा यहाँ पर कुछ Statement लिख रहा हूं मैं, कुछ Statement, Statement मतलब कथन लिख रहा हूं मैं, कथन, इनको बोलते हैं बेटा कथन, ठीक है। ध्यान से सुनना आप लोग, बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर चल रहे हैं आपके लिए। कथन, जैसे मैंने सबसे पहला कथन लिख दिया क्या, सभी ए, सभी ए बी हैं, सभी ए बी हैं, ठीक है। इंग्लिश में लिख सकते हैं all A R B, English में क्या कह सकते हैं, all A, all A R B, ठीक है, ऑल ए आर बी पहला। इसके बाद दूसरा आपसे कह दिया, दूसरा यहाँ पर क्या कह दिया बेटा, दूसरा कह दिया कोई ए, कोई ए बी नहीं है, कोई ए बी नहीं है। मैं कुछ Statement लिख रहा हूं, इन्हें पहचानना आप कौन सा क्या है। ये अगर पहचानना आ गया तो क्वेश्चन देखना आपको कितना आसान बन जाएगा। आसान से आसान ट्रिक आपको बता रहे हैं, नो ए इज बी, कोई भी ए बेटा यहाँ पर बी नहीं है। तीसरा मैंने लिख दिया यहाँ पर कुछ ए बी है, क्या लिख दिया मैंने, कुछ ए बी है, कुछ ए बी है। इसका मतलब हो गया some, some A R B, यानी कुछ ए बी है। देन मैंने लास्ट लिखा कुछ ए बी नहीं है, कुछ ए बी नहीं है, ठीक है, नहीं है। इतना आप समझ पा रहे हैं बेटा, यानी some A, some A are not B, some A are not B. मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख दिया आपके सामने Statement, ठीक है। चलिए अर्थक्वेक की बोल रहे थे बच्चे, बता दिए बीके यादव, कल शुरू कर लेंगे, आज बारिश का मौसम था नहीं कर पाए शुरू ऐप पर, उसे क्यों परेशान हो रहे हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर मुझे बताइए बेटा, यहाँ पर बताइए पहला वाला कौन सा है, यूनिवर्सल है। दूसरा वाला कौन सा है बेटा, दूसरा वाला भी यूनिवर्सल है। आपसे कहा था या तो ऑल लिखा आएगा या नो लिखा आएगा। पहले दोनों यूनिवर्सल है, ये वाला बेटा कुछ वाला पार्ट आ गया सम वाला, यानी कि ये पार्टिकुलर हो गया। चौथा वाला भी कौन सा पार्टिकुलर है, ये समझ पा रहे हैं। पहला दूसरा दोनों यूनिवर्सल थे, ये दोनों पार्टिकुलर हैं, देख के ही पहचान लेंगे आप लोग। इतना समझ पा रहे हैं, बहुत बढ़िया, इतना पहचान पा रहे हैं। इमरान पाशा का कमेंट आ गया, बहुत अच्छे बेटा। चलिए, यानी कि हमें यहाँ तक ये पता चल गया। अब हम करते क्या है इस पे, अब हमारा 150 रूल काम करना शुरू करता है। 150 रूल देखिए क्या कहता है, 150 रूल के बारे में सुनिए क्या कहता है बेटा। यहाँ पर जो बात 100% सही है ना, यानी कि आपको यहाँ पर दो चीज देखने को मिल रहा है, एक ए है दूसरा बी है। तो इसमें ए को हम बोलेंगे कर्ता यानी सब्जेक्ट, और बी को बोलेंगे प्रेडिकेट, ठीक है, या ऑब्जेक्ट कह दीजिए कर्म। तो यहाँ पर जो पहले आता है पहले वाला उसे कर्ता कहते हैं बेटा। जो कर्ता होता है कर्ता, यानी कि जो पहले आता है पहले वाला, पहले वाला उसे कर्ता कहेंगे, पहले वाला। तो यहाँ पर हमें नंबर देने होते हैं 150 रूल पर। एक पर तो हम 100 लिखते हैं, एक पर 50। ए और भी दो चीजें हमारे पास, एक पर हम 100 लिखेंगे, दूसरे पर 50 लिखेंगे। तो हमें पहचानना कैसे होता है, जो बेटा कर्ता होता है कर्ता, उस कर्ता को जो हम नंबर देते हैं ना, पहले वाले को नंबर देते हैं, वो ये देख करके देते हैं कि हमारा यूनिवर्सल है या पार्टिकुलर है। अगर यूनिवर्सल होगा, पहले वाले को नंबर कैसे देंगे बेटा, अगर यूनिवर्सल होगा, यूनिवर्सल, ठीक है, यानी सार्वभौमिक होगा, सार्वभौमिक, अगर सार्वभौमिक होगा तो हम नंबर देंगे बेटा इसको पूरे सौ। कितने देंगे? पूरे सौ, पूरे सौ नंबर देंगे इसको। और अगर ये पार्टिकुलर होगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है तो सौ देना है, ठीक है। और अगर ये पार्टिकुलर होगा, पार्टिकुलर, तो इसको हम नंबर देंगे पचास, यानी गैर सार्वभौमिक, गैर सार्वभौमिक, इसको बेटा देंगे कितना? पचास। मेरी बात सभी को समझ आ रही है? ठीक है, कितना? पचास देंगे इसको, पचास। अगर मैं और सिंपल शब्दों में कहूं तो जहां पर ऑल लिखा जाए सभी, या फिर नो लिखा जाए नो, इसके लिए तो आपको सौ देने हैं पूरे, कितने? हंड्रेड देना है। जहां पर सम लिखा हो सम, या लिखा हो बेटा सम नॉट, सम लिखा हो या सम नॉट लिखा हो, उसको नंबर देने हैं पचास। मेरी बात सभी समझ पा रहे हैं? सभी लिखा हो या कोई नहीं लिखा हो तो सौ देना है, सम लिखा हो या सम नॉट लिखा हो तो आपको पचास नंबर देने हैं उसे पचास। यानी अगर मैं यहाँ पर कर केवल कर्ता की बात कर रहा हूँ, पहले वाले की, दूसरे की बात नहीं की, पहले वाले की बात कर रहा हूँ यहाँ, तो यहाँ सभी लिखा है तो यहाँ पर इसको ए को दे देंगे सौ नंबर। यहाँ पर ऑल लिखा था ना, ए को सौ दे दिया। कोई ए भी नहीं है, कोई नहीं की बात आ गई, यहाँ भी आपको पहले वाले को सौ देना है। यहाँ कुछ की बात कर रहा है तो यहाँ पर ए को पचास देना है, पचास, ठीक है। यहाँ पर कुछ ए भी नहीं है, यहाँ भी बेटा पचास देना है, कुछ वाले केस में पचास। तो हमने ए को इस तरह से नंबर दे दिए, ठीक है, समझ पा रहे बेटा? स्टार्टिंग वाले को, कर्ता को हमें नंबर कैसे देना है? यूनिवर्सल पे सौ, पार्टिकुलर पे पचास देना है। इतना करने के बाद अब हमें ये देखना है, हमें कर्म के लिए कौन सा नंबर देना है, कर्म जो है हमारे पास, ठीक है। चलिए अब मैं कर्म के लिए नंबर आपको बताने वाला हूँ, तो नए पेज पे बता रहा हूँ बेटा, कर्म कह दो या फिर प्रेडिकेट कह दो दूसरे वाले को, दूसरे वाले को मैं यही लिख दूं छोटे शब्दों में, मैं यही लिख दे रहा हूँ बेटा, दूसरे वाले के लिए यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं कर्म, कर्म कह रहा हूं मैं इसको, या लिख दीजिए दूसरे वाला, ठीक है, जो दूसरे वाला होता है। यहाँ तक तो दिख पा रहा है सभी को। दूसरे वाले को कैसा नंबर देंगे? तो दूसरे वाले को बहुत सिंपल है नंबर देना बेटा, जो पॉजिटिव हो, जो सेंटेंस आपका प्लस का होगा, प्लस का, प्लस वाले को बेटा यहाँ कम देते हैं, कम, ठीक है, वो पहले से ही प्लस है तो इसको कम देंगे। माइनस वाले को आपको ज्यादा देने हैं, जो माइनस होगा ना उसको सौ देने हैं, सौ, इतना ध्यान रखना सिर्फ। बाद वाले को कैसे देना है, प्लस माइनस देख के। कर्म जो होता है दूसरे वाला, उसको नंबर कैसे देंगे, उसको नंबर देंगे हम ये देख के कि प्लस है बेटा तो यानी कि पॉजिटिव सेंटेंस है पचास देंगे, नेगेटिव है तो सौ देंगे। तो पहला कैसा था बेटा, पहला पॉजिटिव है, पहला पॉजिटिव है ना, देख लीजिए सभी ए बी है, तो इसको हम क्या करेंगे, प्लस वाले को पचास देंगे दूसरे पर, ठीक है। ये कैसा है, कोई ए बी नहीं है, नेगेटिव है, नेगेटिव, नेगेटिव में क्या बताया, सौ देना है, सौ, बी को आपने सौ दे दिया, सौ। यहाँ तक मेरी बात सभी को समझ आ रही है। सेम ऐसे ही कुछ ए बी है तो यहाँ पॉजिटिव है, पॉजिटिव पे दूसरे वाले को पचास दे दिया, पचास, ठीक है। सेम ऐसे ही आप यहाँ पर आ गए, ए लिखा था बेटा, ए आगे लिखा है बी नहीं, नेगेटिव है नेगेटिव, तो यहाँ लिखा है नेगेटिव पे कितना देते हैं, सौ देते हैं, सौ देंगे इसको। मेरी बात सभी को समझ आ रही है? इतना बताइए, यहाँ तक क्लियर हुआ सभी को? ए और बी को नंबर देना समझ आ गया बेटा आपको? ए और बी को कैसे नंबर देंगे क्लियर हुआ ना? एक बार कमेंट करके बताइए सभी को क्लियर हुआ ये चीज, ए को कैसे नंबर देना, बी को कैसे देना है। अगर यहाँ तक आप समझ पाए हो तो अब आगे चलिए, नेक्स्ट मूव करते हैं आगे। ये बात होगी हमें ए और बी को नंबर देने वाली, ठीक है। इतना काम आपने सीख लिया। सेंटेंस देख के हमें दो होंगे, ए और बी होंगे, या कोई भी दो शब्द लिखे होंगे, क्या देगा, सभी कबूतर, तोता है, सभी पक्षी चिड़िया, इस तरह कुछ भी लिख के दे देगा। तो दो ही शब्द देगा, पहले वाला कर्ता होता, दूसरे वाला कर्म। तो पहले वाले को हमें यूनिवर्सल और पार्टिकुलर देख के नंबर देना है, दूसरे वाले को प्लस माइनस देख के नंबर देना है। चलिए यहाँ तक क्लियर, बहुत अच्छे। आगे सुनिए, अब इसमें मैं आगे चलता हूँ बेटा और आपको ये बताता हूँ सौ पचास नंबर देने के बाद अब आपका फायदा क्या हुआ। देखिए, एक तो आपका कथन लिखा होगा, कथन, ठीक है। कथन को बेटा आप लोग ये समझिए कि आपके पास इतने रुपए हैं, ठीक है। कथन को समझा, आपकी आमदनी है, ये आमदनी समझ लें अपनी कि आपकी इनकम है इतनी, ठीक है। कथन को ये समझना है, सिर्फ आपको रूल समझा रहे हैं इसलिए बता रहे हैं। और बेटा दूसरी चीज आपको जो आपको यहाँ पर निष्कर्ष दिया होगा, निष्कर्ष मतलब Conclusion जो आपको दिया होगा उसको समझना है आपका खर्चा, ठीक है। आप इतना खर्च करते हैं, खर्च जो निष्कर्ष है। तो आप एक बात बताइएगा मुझे, अगर आपके पास सौ रुपए हैं, सौ रुपए बेटा, अगर आपके पास सौ रुपए हैं, अगर आपकी आमदनी सौ है तो आप ये बताइए सौ रुपए खर्च कर सकते हैं नहीं? बोलेंगे बिल्कुल कर सकते हैं सर हम, अगर हमारी इनकम सौ है तो हमसे कहें हम सौ रुपए खर्च करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर मेरे पास सौ रुपए हैं, मैं पचास खर्च करना चाहूं तो बोलेंगे सर बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। अगर मेरे पास पचास रुपए हैं और मैं कहूं मुझे बेटा पचास रुपए हैं और पचास खर्च करने हैं तो भी आप कर सकते हैं। लेकिन अगर मेरे पास पचास रुपए हैं और मुझे खर्च करने हैं बेटा कितने, मुझे सौ रुपए खर्च करने हैं, तो क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? पचास रुपए मेरी आमदनी है, मैं सौ रुपए खर्च कर सकता हूँ क्या? बिल्कुल नहीं कर सकता, इस केस में गलत हो जाएगा, ठीक है। तो एक कॉन्सेप्ट छोटा सा आपको ये याद रखना है, आपने कथन के ऊपर नंबर देने हैं, ऐसे ही आपको बेटा निष्कर्ष के ऊपर भी नंबर देने हैं। फिर लास्ट में हमें चेक करना होता है कथन और निष्कर्ष को, तो वहां पर ये चीज जरूर आएगी। अगर इधर सौ है तो आप इधर सौ होगा तो सही कर सकते हैं, यहाँ सौ है यहाँ पचास है तब भी सही कर देंगे, इधर पचास पे पचास कर सकते हैं लेकिन पचास से सौ सही नहीं होगा। तो एक तरह इसको अपनी आमदनी समझें, इसको खर्चा समझें, तो आप इसको लंबे समय तक याद रख पाएंगे, ठीक है। समझ पा रहे हैं बच्चे मेरी बात? समझ आ रहा है सभी को?
सॉइल मैकेनिक्स की क्लास बेटा श्रवण कल आएगी आपकी, ठीक है। अभी सर्वे की देख लेना, सर्वे डाल तो दिए, ये क्लियर हो गया। टेक्निकल वाले बच्चे reasoning में कमेंट करते हैं, बाद में करना, जब पढ़ाने के बाद जब लेक्चर क्लोज किया करना तब कमेंट कर दिया करना, बीच में डिस्टर्बेंस हो जाता है। चलेंगी क्लास वो भी आपके रुकेंगे नहीं, मुश्किल से चालीस मिनट का लेक्चर है, इसे कवर कर लें, फिर आपके पांच मिनट के लिए मैं कमेंट्स ले लूंगा, ठीक है। पहले सुन लें चीजों को, यहाँ तक समझ आया। एक और चीज सुनेंगे अब बेटा, एक और चीज, एक बात और सुनिए ध्यान से। अगर एक तरफ कथन है आपका, एक तरफ कथन है और दूसरी तरफ निष्कर्ष है, निष्कर्ष, ठीक है, निष्कर्ष, एक तरफ आपका क्या है बेटा कथन, दूसरी तरफ निष्कर्ष है, निष्कर्ष, ठीक है। अगर बेटा कथन आपका पॉजिटिव है, ठीक है, पॉजिटिव है, तो निष्कर्ष भी पॉजिटिव होना चाहिए तब सही होगा, निष्कर्ष भी पॉजिटिव होना चाहिए तब सही होगा। और अगर बेटा आपका कथन कैसा है, नेगेटिव है, नेगेटिव, तो निष्कर्ष भी नेगेटिव होना चाहिए तब सही होगा आपका, ठीक है, इस केस में सही होगा। समझ पा रहे हैं मेरी बात? प्लस होगा तो प्लस पे, माइनस होगा तो माइनस पे, जब एक कथन है तब। अगर यहीं पे, अगर यहीं पे बेटा आपके, मैं इधर आगे बढ़ा दे रहा हूं इसी को, कथन एक तरफ लिख करके कथन और दूसरी तरफ निष्कर्ष लिख रहा हूं, निष्कर्ष, सुनिएगा मेरी बात ध्यान से, निष्कर्ष, ठीक है। अगर आपके दो कथन दे रखे हैं, पहला भी प्लस का है और बेटा दूसरा भी प्लस का है, दो कथन है जो दोनों कैसे प्लस के, आप सभी जानते हैं प्लस प्लस मिलकर प्लस होता है प्लस, ठीक है। अगर दोनों कथन आपके पॉजिटिव है तो निष्कर्ष भी पॉजिटिव होगा तभी सही होगा। अगर आपका एक कथन बेटा पॉजिटिव है और दूसरा नेगेटिव है तो इस केस में प्लस माइनस माइनस होता है, तो इसका मतलब अगर दोनों कथन आपके बेटा एक प्लस एक माइनस है तो निष्कर्ष माइनस होगा तभी सही माना जाएगा। कुछ निष्कर्ष ऐसे होंगे जो दो दो कथन को मिलकर बनेंगे, तो उस केस में ध्यान रखेंगे एक प्लस एक माइनस है तो माइनस वाला सही होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर दोनों माइनस है, दोनों माइनस, तो इसमें बेटा कोई रिलेशन नहीं बनता, ये गणित की बात नहीं है, मैथ में तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, लेकिन यहाँ पर इनके बीच में नो रिलेशन, नो रिलेशन, कोई रिलेशन नहीं बनेगा, यहाँ नो रिलेशन का केस होगा। मेरी बात सुनते रहिएगा ध्यान से जो बोल रहे हैं, यहाँ नो रिलेशन का केस बनेगा, यानी इस केस में कथन को गलत मान लिया जाता है, यहाँ निष्कर्ष बेटा गलत माना जाता है, ठीक है। निष्कर्ष कैसा माना जाता है, गलत, निष्कर्ष गलत माना जाता है इस केस में, गलत, ठीक है, गलत माना जाता है, लिख लीजिएगा पूरा। इस केस में क्या माना जाएगा, गलत माना जाएगा। यहां तक की बात सभी को समझ आई मैंने क्या बोला, ठीक है। मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं अपने कॉन्सेप्ट को जो आपको समझाया है। पहले आपको कथन के ऊपर भी और निष्कर्ष के ऊपर भी इस तरह नंबर लिख देने हैं, नंबर लिख लेंगे सभी बच्चे जो मैं बोल रहा हूँ नंबर, ठीक है, ऐसे करके नंबर लिखेंगे। जो पहले वाला होगा उस पर यूनिवर्सल पार्टिकुलर देख के नंबर देना है, ऑल या नो होगा तो सौ, सम या सम नॉट होगा पचास। दूसरे वाले पर प्लस माइनस देख के नंबर देना है, नंबर दे लिया आपने। फिर याद रखना है क्या, कथन को आमदनी समझे, निष्कर्ष को खर्चा। अभी क्वेश्चन देखते ही समझ आएगा पूरा कॉन्सेप्ट आपको, सुन लीजिए बस ध्यान से, ठीक है।
इधर सौ सौ पचास पचास है, आपकी सौ आमदनी है सौ खर्च कर सकते हैं, सौ आमदनी है पचास खर्च कर सकते हैं, पचास आमदनी है पचास खर्च कर लेंगे, पचास आमदनी है तो सौ खर्च नहीं कर सकते, ठीक है। एक और चीज, अगर कथन आपका पॉजिटिव है तो निष्कर्ष पॉजिटिव ही सही होगा, नेगेटिव कथन के लिए नेगेटिव निष्कर्ष सही होगा। अगर दो कथन है पॉजिटिव पॉजिटिव तो इससे निष्कर्ष बेटा पॉजिटिव मिलकर बनेगा तो सही होगा, अदरवाइज गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर अदरवाइज गलत, यहाँ पर एक कथन प्लस है एक माइनस है तो आपका निष्कर्ष माइनस होना चाहिए तो सही होगा। दोनों माइनस कथन में निष्कर्ष में बेटा कोई रिलेशन नहीं बनता, फिर उसे गलत मान लेते हैं, चाहे प्लस हो या माइनस हो। यहाँ तक क्लियर। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन लिख के समझाता हूँ, क्वेश्चन से चीजें आपको और क्लियर होंगी। तो मैं आपके सामने एक क्वेश्चन लिख रहा हूँ बच्चे, आप इसका आंसर करना। सभी सेब फल हैं, मैंने सिर्फ अभी एक कथन लिखा, एक कथन आपके सामने लिखा, ध्यान दीजिएगा सामने और आंसर करिएगा, ठीक है। फिर आपसे मैं सीधे जेई वाले क्वेश्चन कराऊंगा। सभी, मैंने क्या लिखा बच्चे, इसको Venn Diagram से भी करके दिखाऊंगा आपको, पहले सुन लें। मैंने लिखा सभी सेब फल हैं, सभी सेब, जितने भी सेब हैं बच्चे सभी सेब क्या है, फल हैं। यहाँ पर ये आपको एक कथन दे दिया, एक Statement दे दिया, ठीक है। अब आपको बेटा निष्कर्ष दिए, और निष्कर्ष चार पांच निष्कर्ष दे रखे हैं, आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा निष्कर्ष आपका सही है, ठीक है। कौन सा निष्कर्ष सही है आप ये बताएंगे मुझे। सबसे पहला निष्कर्ष है आपके सामने, पहला निष्कर्ष सुनिए। पहला निष्कर्ष है बच्चे सभी फल सेब हैं। पहला क्या है, सभी सभी फल सेब हैं। ध्यान से सुनना, अभी आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सभी सेब फल हैं पहला। दूसरा मैंने यहाँ पर लिखा, दूसरा दूसरा लिखा बच्चे आ, कुछ फल सेब हैं। दूसरा क्या है, कुछ फल सेब हैं, फल सेब हैं, ठीक है। ये तीसरा मैंने आपके सामने यहाँ लिख दिया, तीसरा तीसरा निष्कर्ष है बेटा यहाँ पर हमारा आ, कुछ सेब फल नहीं है, कुछ सेब फल नहीं है, फल नहीं है, ठीक है। हंड्रेड 50 Rule सिखा रहा हूं मैं आपको, इसी को Venn Diagram से भी कर देंगे, आपके सामने करके दिखाएंगे। अगला है बेटा कुछ सेब फल हैं, कुछ सेब फल हैं, कुछ सेब क्या है, फल हैं, ठीक है। इसके बाद एक और पांचवा लास्ट है, एक और क्या, कुछ फल सेब नहीं है, कुछ फल सेब नहीं है। ये कुछ निष्कर्ष हैं। अब आपको यहाँ पर ये बताना है इनमें से कौन सा निष्कर्ष बेटा यहाँ पर इस इसके यानी कि इस कथन को फॉलो करता है, इसका अनुसरण करता है, ठीक है। चलिए कुछ नहीं हुआ, पहला टॉपिक चल रहा है। अब रूल समझेंगे, यहाँ पर सभी बच्चे रूल समझेंगे। मैंने अभी क्या बताया बेटा आपको, मैंने यहाँ पर आपको एक चीज बताई थी क्या, इनको नंबर देना, बट उससे भी पहले प्लस माइनस चेक कर लो। कथन जो होता है आपका यहाँ पढ़िए कैसा पॉजिटिव है बेटा। कथन अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, तो आपका जो कथन है बेटा कैसा है, प्लस का है, पॉजिटिव है ना, सभी सेब फल है, यानी कि ये सकारात्मक सेंटेंस है। आगे सुनेंगे अब, यहाँ पर पहला सभी फल सेब हैं, यानी यहाँ क्या कह रहा है, सभी फल सेब है, ये भी प्लस का सेंटेंस है। कुछ फल सेब है, ये भी प्लस का है। कुछ सेब फल, कुछ सेब फल नहीं है, ये बेटा पूरा लिखना है इसको, ये गलती से गलत लिख गया। यहाँ पर क्या लिखेंगे आप, कुछ सेब फल नहीं है, कुछ सेब फल नहीं है, ठीक है। इसको इसको बताइए कैसा है, नेगेटिव है, नेगेटिव। आगे कुछ सेब फल है, ये प्लस का है। अगला है कुछ फल सेब नहीं है, ये नेगेटिव है। तो आपको जस्ट अभी मैंने क्या बताया था प्यारे बच्चों, मैंने आपको बताया था कि आपको देखना ये है कि यहाँ पर यहाँ पर अगर कथन आपका प्लस है तो माइनस वाले अपने आप गलत हो जाएंगे, माइनस वाले गलत कर दीजिए, यानी ये वाला आपका तीसरा ऑप्शन गलत हो गया। ऐसे ही आपका पांचवा ऑप्शन, इसमें कुछ नंबर नहीं लिखना, देखते ही गलत कर देना। अगर आपका Statement प्लस था तो माइनस वाले गलत हो जाएंगे, प्लस से प्लस वाला ही सही होगा, माइनस वाला नहीं होगा, ये तो देखते बता देंगे। दो ऑप्शन तो आपके बेटा गलत हो गए ऐसे ही, ठीक है, क्योंकि प्लस से ये दोनों माइनस है तो कट गई, ये गलत होंगे आपके। अब ये पता करेंगे पहला, दूसरा, तीस और ये वाला चौथा, इनको बताइए। सबसे पहले मैं आपको नंबर यहाँ पर बताता हूँ, नंबर देने आपको सौ और पचास। क्या बताया था, पहला वाला कर्ता होता है, दूसरा कर्म। पहले वाले को सभी और कुछ देख के नंबर देना है। यहाँ सभी लिखा है, सभी है यानी सभी सेब फल है तो इसको सौ देंगे, सौ। और सेंटेंस प्लस का है तो बाद वाले को प्लस देख के देते हैं। पहले आगे वाले को दे लो। यहाँ पर देखिए सभी लिखा है, इसको भी सौ देने हैं। यहाँ पर कुछ लिखा है, कुछ इसको पचास देंगे। यहाँ कुछ लिखा है, ये तो कट ही गया था, ये कुछ लिखा है, इसको बेटा पचास देंगे, ठीक है। और बाकी तो कट गए थे ये वाले, इन पे हमने नंबर दे दिया। बाद वाले को प्लस माइनस देख के देते हैं, प्लस है तो पचास, प्लस है तो पचास, यहाँ पर भी प्लस है तो बेटा पचास देंगे। यहाँ पर ये माइनस था लेकिन ये तो कट गया था, ये प्लस है, इसको भी पचास देंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पर चेक करने है ऑप्शन, चेक करने का तरीका क्या है, ये आपकी आमदनी है, ये आपको खर्च करना है। आमदनी और खर्च देख लीजिए अपना। आपके पास यहाँ पर सौ सेब है, सौ सेब, आपको यहाँ पर सेब को पचास देने हैं, यानी सौ रुपए है आपके पास, पचास आप खर्च कर सकते हैं आराम से। यहाँ पर सेब के ऊपर सौ लिखा है, सौ, तो सेब के ऊपर सौ है तो यहाँ पर सेब बेटा पचास सही हो जाएगा। लेकिन यहाँ फल के ऊपर पचास है और यहाँ फल के ऊपर सौ आ गया, गलत हो गया, ये गलत। यहाँ दोनों ही सही होने चाहिए। देखिए सौ रुपए है यहाँ पर आपके पास, तो यहाँ से तो आप पचास खर्च कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पचास रुपए यहाँ से सौ कैसे खर्च कर देंगे, नहीं कर सकते।
ये गलत हो गया, गलत, क्योंकि पचास रुपए है आपके पास, यानी फल कोई एक व्यक्ति समझे आप, इसके पास पचास रुपए है, सौ कैसे खर्च कर देगा, नहीं कर सकता, गलत हो गया। इन्हें चेक कीजिए, सेब के पास देखिए सौ रुपए हैं और सेब को पचास खर्च करने कर सकता है, फल के पास पचास रुपए है, पचास खर्च करने कर सकता है, बिल्कुल। दूसरा एकदम राइट हो गया बेटा, ठीक है, <clears throat> दूसरा राइट हो गया। कह रहे निष्कर्ष पहला सही होगा सर, नहीं होगा बेटा पहला सही, चेक कर लीजिए आप। अरे फल के पास यहाँ केवल पचास रुपए है, कैसे सौ खर्च कर लेगा, नहीं कर सकता। दूसरा सही है, सेब के पास सौ रुपए पचास खर्च कर सकता है, फल के पास पचास रुपए पचास खर्च कर सकता है। अगला चौथा चेक कीजिए, चौथा यहाँ पर सेब के पास सौ रुपए पचास खर्च करना चाहता है, कर सकता है, फल के पास पचास है, पचास खर्च कर सकता है। दूसरा और चौथा सही है केवल, दूसरा और चौथा सही है केवल। मेरी बात सभी को समझ आ रही है ना? देखिए कितने गलत आंसर दे रहे थे ना, समझ पा रहे हैं आप? अभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है नहीं? पहले नंबर देने हैं सभी को, पहले प्लस माइनस लिखना है, प्लस से माइनस वाले तो ऐसे काट दो, फिर सबको नंबर दो, ठीक है। आगे वाले को सभी और कुछ देख के देना, सभी के लिए सौ, कुछ के लिए पचास, ठीक है। पीछे आपको प्लस माइनस के लिए नंबर देना, प्लस वाले को देना है पचास, माइनस वाले को सौ देना है। यहाँ तक क्लियर हुआ? तो आपको यहाँ से फिर चेक करना है कि यहाँ पर देखिए सेब के पास सौ रुपए है, तो यहाँ पर सेब के पास सौ, तो सेब पचास रुपए खर्च कर सकता है, तो सेब का तो सही था, लेकिन फल के पास पचास थे, सौ खर्च नहीं कर सकता, ये गलत हो गया बेटा। अगला चेक कीजिए, फल के पास पचास यहाँ थे, पचास खर्च करना चाहता है, कर सकता है। सेब के पास सौ रुपए, यहाँ सेब सौ खर्च कर सकता है, ठीक है, सॉरी पचास खर्च कर सकता है, ये सही हो गया। ऐसे ही चौथा चेक किया, इसके पास पचास थे, फल के पास पचास खर्च हो गए, सौ थे, पचास खर्च कर सकता आसानी से, सही है। दूसरा चौथा, कैसा लगा कॉन्सेप्ट, समझ आया सभी को मेरा कॉन्सेप्ट ये? अब इसको Venn Diagram से अगर आप करना चाहते हैं तो देखिए Venn Diagram से कैसे करते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। Venn Diagram से सभी सेब फल हैं, इसका Venn Diagram बनाइए पहले। अगर आपने इसका Venn Diagram बनाया कथन का, अगर मैं इसका Venn Diagram बनाऊं तो बेटा यहाँ हो गए आपके सभी क्या, ये आपने कह दिया सभी सेब हैं, सेब, ये हो गए सभी सेब, और सभी सेब क्या है, फल है, ये फल के अंदर आ गए, ये इसका Venn Diagram हो गया, ठीक है। अब आपको एक एक करके सभी निष्कर्ष के Venn Diagram बनाने, निष्कर्ष के पहले वाले का बनाइए Venn Diagram, पहले का मैं फर्स्ट वाले का बना रहा हूँ, फर्स्ट का। तो देखिए फर्स्ट का क्या बनेगा, सभी फल सेब हैं। आपने क्या किया, सभी फल सेब, तो यहाँ चेक कर लीजिए, डायग्राम भी नहीं बनाना पड़ेगा, डायरेक्ट चेक करिए, सभी फल सेब हैं क्या बेटा? सभी फल सेब हैं? बिल्कुल नहीं है, केवल इतने वाले जो फल हैं वो सेब हैं। सभी सेब तो फल हैं लेकिन सभी फल सेब नहीं है। सभी वाली कंडीशन एक और से बनती है, सिर्फ आपको मैंने Venn Diagram में पढ़ाया था, ये गलत हो गया। दूसरा चेक कीजिए, कुछ फल सेब हैं, बिल्कुल बेटा इतने वाले जो फल थे, ये इतने जितने सेब के हिस्से में आ रहे हैं ये वाले फल, इतने वाले फल सेब हैं, ये बात सही है बिल्कुल, ठीक है। आगे कह रहा है कुछ सेब फल नहीं है, क्यों नहीं है बेटा? यहाँ देखिए कुछ फल जो है आप चेक कीजिए यहाँ पर क्या लिखा है, कुछ सेब फल है, कुछ सेब फल नहीं है। क्यों नहीं है? इतने वाले जो सेब है बेटा ये सबके सब सेब फल हैं, तो कुछ सेब फल क्यों नहीं होंगे? गलत हो गया। कुछ सेब फल है, आगे कह रहा है कुछ सेब फल हैं, बिल्कुल बेटा कुछ सेब फल हैं, देख लीजिए इतने वाले सेब हैं, जब सारे सेब फल हैं तो कुछ सेब भी फल होंगे, ये सही था। कुछ फल सेब नहीं है, कुछ फल सेब क्यों नहीं है? फल इतने वाले जो फल थे वो सेब के अंदर आ रहे हैं, तो ये गलत हो गया, ठीक है। आप Venn Diagram से भी बता सकते थे, समझ पा रहे हैं? क्लियर है सभी को ये चीज? तो Venn Diagram से भी आप चेक कर सकते थे। मैं एक और क्वेश्चन आपके लिए दे रहा हूँ, सही सही आंसर करना, सभी सभी बच्चे सही आंसर करना। मैं यहाँ बैकग्राउंड कलर चेंज कर दिया थोड़ा सा, ठीक है। चलिए आगे बताइए, कुछ हीरो लड़के हैं, बेटा मैं कथन लिख रहा हूँ, पहले कथन आंसर करना सभी बच्चे, ठीक है। कथन सुनिए, सही से आंसर करना। सब कुछ हीरो लड़के हैं, यहाँ पर व्हाइट यूज कर ले रहे हैं, यस। कुछ कुछ बेटा कुछ आंसर करना सभी बच्चे सही से, एक दो क्वेश्चन करा रहे हैं। कुछ लड़ आ, कुछ हीरो, यस, कुछ हीरो लड़के हैं, क्या है, कुछ हीरो, कुछ हीरो लड़के हैं, ध्यान से करना, जल्दी आंसर करना, ठीक है। कुछ हीरो लड़के हैं, ये हो गया पहला आपका क्या बेटा, यहाँ पर हो गया कथन। अब निष्कर्ष सुनिए, निष्कर्ष, निष्कर्ष को सुनेंगे ध्यान से। निष्कर्ष क्या होगा, ठीक है। निष्कर्ष आपके यहाँ पर दे रखे हैं, क्या क्या निष्कर्ष दे रखे हैं। सबसे पहला निष्कर्ष है आपके सामने, पहला निष्कर्ष है यहाँ पर कुछ लड़के हीरो हैं, मैं यहाँ ले लेता हूँ, यस, कुछ, जल्दी जल्दी करना, पहला सही है दूसरा गलत, चेक करते रहना, ठीक है। कुछ लड़के, कुछ लड़के हीरो हैं, ठीक है, पहला हो गया ये। दूसरा चेक करेंगे, दूसरा सेकंड वाला चेक करिए, सेकंड, सेकंड में कह रहा है आपसे कुछ हीरो, सभी हीरो लड़के हैं, सभी हीरो लड़के हैं, सभी हीरो क्या है बच्चे, सभी हीरो लड़के हैं, ये बताना है आपको, ठीक है। तीसरा चेक करिए, तीसरा वाला, तीसरा है यहाँ पर आपका आ, सभी लड़के हीरो हैं, सभी लड़के हीरो हैं, सभी लड़के हीरो हैं, ये बताइए सभी लड़के हीरो हैं। चौथा वाला बताएंगे, चौथा वाला इसके बाद, चौथा वाला यहाँ पर कोई लड़का हीरो नहीं है, ठीक है, कोई भी लड़का हीरो नहीं है, कोई लड़का, लड़का हीरो नहीं है, कोई लड़का हीरो, हीरो नहीं है, कोई लड़का हीरो नहीं है, ठीक है। अगला पांचवा बताएंगे, पांचवा है यहाँ पर बेटा, कोई हीरो लड़का नहीं है, कोई हीरो लड़का नहीं है, कोई हीरो लड़का नहीं है, हीरो, कोई हीरो लड़का नहीं है, लड़का नहीं है। ये आपको यहाँ पर बताने बेटा इनमें कौन सा सही है, ठीक है। ये है, आप बताइए कौन सा, पहला करेक्ट बता रहे हैं। सबसे पहले नेगेटिव पॉजिटिव देख लीजिए। अगर आपने ध्यान से देखा, पहला आपका कथन बेटा पॉजिटिव है, कुछ लड़के हीरो हैं पॉजिटिव, सभी पॉजिटिव पॉजिटिव, नहीं वाले आगे नेगेटिव और ये भी नेगेटिव, तो ये तो दोनों गलत हो गए। नेगेटिव वाले तो ऐसे ही आपको गलत कर देने लास्ट वाले दोनों, इसमें तो कुछ नहीं देखना, सीधे बेटा आपको क्या करना है गलत। अभी आपका रिप्लाई करेंगे, सुन लीजिए पहले, ठीक है। ये दोनों नहीं आ रहे थे, गलत हो गए ऐसे, ठीक। आगे इनको चेक करना है, नंबर लिख दें जल्दी से। कुछ लिखा है बेटा, इसको कितने नंबर देंगे, पचास, हीरो को पचास, पॉजिटिव है इसको भी कितना देंगे पचास, ठीक है। इस पर आ जाइए, इस पर कुछ लड़के लिखा, लड़के को यहाँ पचास देंगे, यहाँ पर हीरो प्लस वाला था इसको भी पचास देंगे, ठीक है। आगे देखा सभी लिखा, सभी पे इसको पचास देंगे, प्लस वाला है लास्ट वाले को पचास देंगे, आगे वाले को तो सभी पे सौ देते हैं, सॉरी सभी पे क्या देते हैं बेटा, सौ देते हैं, सौ, ठीक है। सभी पे बेटा कितना देते हैं, सौ देते हैं, सौ। एक सेकेंड, यस, यहाँ पर सौ देना है, सौ पॉजिटिव है, पीछे वाले को पचास। यहाँ देखा सभी लिखा है, सौ देना है सौ, और यहाँ पर आपको पचास देना है पचास। ये तो आपको समझ आ गया ना। अरे आगे वाले को तो कुछ और सभी देख के देते हैं, कुछ मतलब पचास, सभी मतलब सौ, ठीक है। आप पीछे वाले को प्लस के पे पचास देते हैं, माइनस पर सौ देते हैं, माइनस तो वैसे ही गलत थे यहाँ पर। अब चेक कर लो बेटा, यहाँ पर हीरो के पास पचास रुपए हैं, इसमें हीरो पचास रुपए खर्च कर सकता है, लड़के के पास यहाँ पचास है, यहाँ भी लड़का पचास खर्च कर सकता है, पहला करेक्ट, वेरी गुड बेटा, पहला करेक्ट हो गया। दूसरा, यहाँ पर बेटा हीरो के पास पचास रुपए थे, सौ कैसे खर्च कर देगा, नहीं कर सकता, गलत, इसकी आमदनी पचास रुपए, सौ खर्च नहीं कर पाएगा, ठीक है। तीसरा चेक कीजिए, हीरो के पास पचास, यहाँ लड़के के पास पचास है, लड़का सौ खर्च नहीं कर सकता, केवल पहला करेक्ट है, बाकी सब गलत है बेटा, ठीक है। चलिए समझ गए बेटा सभी से, क्लियर हुआ सबको? केवल पहला करेक्ट था, ये पहला करेक्ट था सिर्फ। मेरी बात सभी को समझ आई बच्चे? यहां तक बता दीजिए, क्लियर है सबको ये? बहुत अच्छे। चलिए तो ये वाला कॉन्सेप्ट सभी को समझ आया। अभी मैंने सिर्फ आपको एक स्टेट एक Statement वाला क्वेश्चन बताया, सिर्फ एक Statement वाला, अभी दो वाले नहीं बताए, ठीक है। एक मैं आपको दो वाला क्वेश्चन करा देता हूं, इसको Venn Diagram से चेक कर सकते हैं आप। पहले इसका Venn Diagram बनाइए, इसका Venn Diagram क्या बनेगा। कुछ हीरो लड़के हैं बेटा, एक तरफ यहाँ लिया आपने लड़के, एक तरफ ले लिया हीरो, ये हो गए हीरो, और दूसरी तरफ आपने लड़के ले लिया, कुछ भाग मिला दिया लड़के। तो यहाँ पर आपको समझ आ रहा है इतने वाले जो आपके हीरो हैं, ये वाले ये लड़के हैं, ठीक है। ये हमने बना दिया। अब चेक कर लो यहाँ से क्या कह रहा है, कुछ लड़के हीरो हैं, बिल्कुल है बेटा, लड़के का कुछ पार्ट हीरो है, कुछ हीरो लड़के हैं, कुछ लड़के हीरो हैं, बिल्कुल सही है, पहला सही है। दूसरा चेक करो, सभी हीरो लड़के हैं, कहाँ सभी हीरो लड़के कहाँ हैं? सभी हीरो लड़के में तो ऐसा बनता डायग्राम, यानी गलत हो गया, Venn Diagram से गलत हो गया, ये चेक कर पा रहे हैं आप लोग? सभी में तो ये वाला बनता है ना, तो ये गलत हो गया, ठीक है।
अगर कहता है यहाँ पर सभी हीरो, कह रहा है सभी हीरो लड़के हैं, अगर सभी हीरो लड़के होते तो हीरो जितने हैं वो सबके सब लड़के के अंदर आते, सबके सब किसके अंदर आते बेटा, लड़के के अंदर आते, ये बनता। तो इसका मतलब ये गलत है, गलत तो है ना ये दूसरा, दूसरा गलत हो गया। जहां तक समझ आया सभी को? बोलिए मेरी बात समझ आ रही सभी को यहाँ तक बेटा? बहुत बढ़िया। चलिए आगे देखिए, सभी लड़के हीरो हैं, सभी लड़के हीरो कहाँ हैं? कुछ लड़के हीरो हैं, देखते ही गलत हो गया। कोई लड़का हीरो नहीं है बेटा, कुछ है तो सही, काट दो, यहाँ नेगेटिव वाले वैसे कट गए, तो आप इसको चेक कर सकते थे, ठीक है। बताइए मेरी बात, ये सभी को समझ आ रहा है? ठीक है, बहुत हीरो हीरोइन कर रहे हो आप लोग, बनाया भी हीरो। ये बताइए पहले, ये समझ आ गया सभी को? Venn Diagram से भी हमने चेक कर लिया, हंड्रेड फिफ्टी से भी चेक कर लिया। लो अब आप हीरो बन जाओ बेटा, एक क्वेश्चन कर दो बस जाते जाते, देखें आपके अंदर कितनी है क्षमता, आप कितना कर पाते हैं। चलिए जल्दी से एक क्वेश्चन बता दीजिए, देखें आप कर पाते हैं या नहीं कर पाते। बताइए बेटा जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा सही है। देखिए कितनी आसानी से आप कर पाएंगे। सबसे पहले आप कथन देखिए, दिख रहा है? और जूम करें, और जूम करें क्या? लो अब ठीक है, इतने पर दिख रहा होगा सबको। बताइए जल्दी, बोला है कथन है सभी मछलियां पक्षी हैं, प्लस हो जाएगा, यानी कैसा बेटा सेंटेंस आपका ये ये वाला पॉजिटिव है, पॉजिटिव पॉजिटिव है। दूसरा कुछ मुर्गियां मछलियां हैं, ये भी प्लस है। Statement निष्कर्ष देखो, कुछ मुर्गियां पक्षी हैं, प्लस हो गया। कोई पक्षी मुर्गी नहीं है, नेगेटिव। और बेटा जो नेगेटिव होता है वो तो एवं ही गलत हो गया, नेगेटिव तो गलत हो गया, अरे यार यस, नेगेटिव वाला तो गलत हो गया ना, ये वाला तो आपका गलत हो गया, गलत क्योंकि नेगेटिव है। पॉजिटिव पॉजिटिव तो क्या बताया था आपको, अगर दोनों पॉजिटिव है तो प्लस प्लस मिलके बेटा प्लस बनता है, प्लस यानी कि प्लस सही होगा आपका, लेकिन यहाँ माइनस वाला तो गलत हो गया। अब एक बचा कुछ मुर्गियां पक्षी हैं, इसको आपको चेक करना है, चेक। तो यहाँ पर चेक कैसे करते हैं, हालांकि मैंने अभी आपको दो Statement वाला पढ़ाया नहीं है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ दो Statement वाला। बेटा ऑप्शन ये नहीं है पहला सही है गलत है, आपको ये बताना है जो निष्कर्ष है ये वाला, ये कौन से को फॉलो कर रहा है, पहले को या दूसरे को या दोनों को, किसको फॉलो करके ये बना है। तो यहाँ पर पूछा गया कुछ मुर्गियां पक्षी, मुर्गी और पक्षी पूछ रहा है, यानी कि मुर्गियां और पक, और पक्षी, तो पक्षी पहले में आ रहा है, मुर्गी दूसरे में आ रहा है, तो यहाँ पर बेटा दोनों को लेकर के बनेगा, यानी कि ये वाला जो बनेगा ना आपका निष्कर्ष, ये पहले और दूसरे दोनों से बनेगा, लेकिन दोनों में से किसका अनुसरण करता है ये आपको चेक करना है, ठीक है। समझ पा रहे हैं मेरी बात? यहाँ बोला कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथनों का रूप यानी कि तर्क संगत रूप से अनुसरण करता था, दूसरा तो गलत हो गया। अब पहले को चेक कर लो, पहला सही है या नहीं, ठीक है। तो चेक करने का सिंपल तरीका, इस पर नंबर लिखो, इस पर नंबर, यहाँ कितना सभी लिखा है सौ लिख दिया सौ, यहाँ लिखा है प्लस है पचास लिख दिया, सेम यहाँ पर कुछ लिखा है पचास हो गया, यहाँ प्लस है पचास हो गया। अब आपको चेक किसको करना है बेटा, चेक करना है आपको मुर्गियां और पक्षी को। मुर्गियों पर कितना आएगा, पचास आएगा, पक्षी प्लस का है पचास आएगा। चेक कर लीजिए ऊपर से आप, यहाँ देखिए यहाँ पक्षी है, यहाँ बेटा क्या है आपका मुर्गियां है, पक्षी पचास है और यहाँ पर पचास है पक्षी के पास, पचास मुर्गी पर सही है। यहाँ पर देखा आगे दे, पक्षी को पचास, पक्षी को पचास दे दिया, सही है। यहाँ पर देखिए आगे क्या है, मुर्गियां, मुर्गियां पचास, मुर्गियां पचास, सही है। तो ये सही हो गया, यानी केवल पहला सही है, केवल पहला अनुसरण कर रहा है ये वाला, ठीक है, समझ पा रहे हैं डायग्राम से। ऑप्शन देख लीजिए, फिर भी केवल पहला सही होगा, दूसरा तो गलत हो गया ना, ये दूसरा तो गलत है बेटा। क्वेश्चन पढ़िए, कौन सा निष्कर्ष इन दोनों में से कौन सा निष्कर्ष है जो आपको जो कथन दिए गए इनका पालन करता है, तो पहला ही तो पालन कर रहा है, दूसरा तो गलत हो गया, केवल पहला होगा फर्स्ट, और ऑप्शन की जरूरत ही नहीं है, पहला ही होगा सिर्फ, ठीक है, ठीक है बेटा। अरे नहीं, वो हम एक्चुअली उल्टा बोल गए थे, दोनों का अनुसरण नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कौन सा निष्कर्ष इन दोनों में से कौन सा निष्कर्ष है जो कि दिए गए कथन का पालन कर रहा है, पहला वाला या दूसरा वाला। क्वेश्चन उल्टा रिपीट कर दिया, हम ये कहना चाह रहे हैं यहाँ पर कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथनों का पालन अनुसरण करता है, तो इनमें से कौन सा निष्कर्ष कर रहा है बेटा, दूसरा तो कर नहीं रहा, केवल पहला कर रहा है, केवल पहला, केवल पहला अनुसरण कर रहा है, तो पहला सही है, ठीक है, समझ पा रहे हैं मेरी बात सभी बच्चे? चलिए बहुत बढ़िया, तो ये क्लियर हुआ। और एक आध क्वेश्चन बताएंगे, लेकिन डबल डबल वाले तभी कर पाएंगे, इसका एक रूल होता है, वो मैंने आपको अभी बताया नहीं। रूल ये होता है कि जब भी दोनों को मिला करके कोई आपका निष्कर्ष सही रहता है ना, तो इसमें आपको जिससे बन रहा है, जैसे पहला यहाँ पर पक्षी था और दूसरा मुर्गियां, तो पक्षी और मुर्गी को छोड़कर जो बचते हैं ना वो बेटा समान होने चाहिए। यहाँ पर अगर आपका मछलियां है तो दूसरा यहाँ भी मछलियां होना चाहिए, तब ये नियम लागू होता है। ये मैं आपको कल पढ़ाऊंगा इसको, दो Statement वाले, तीन Statement वाले, क्योंकि यहाँ पर ये दोनों समान नहीं होते ना, तब ये भी गलत हो जाता। अगर यहाँ मछलियों की जगह सपोज कुछ और लिख देता यहाँ पर, ठीक है, मान लो यहाँ पर कुछ भी लिख देता, मछलियां, पक्षी, मुर्गियां, चिड़िया लिख देता, चिड़िया, तो आप इन दोनों को भले ही देख रहे हैं लेकिन फिर ये गलत हो जाता है, ये दोनों समान नहीं होते तो, तो समान वाला रूल लगता है इसमें, कल बताएंगे उसको, ताकि दो Statement तीन Statement वाले आप क्वेश्चन कर पाए, ठीक है। अभी एक वाले आप कर लेंगे, ठीक है। इसको अभी मत करिए, इसको मत करिए बच्चे, इसको दो वाले को मैं आपको कल बताऊंगा, क्योंकि इन दोनों में कॉमन वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। जब दोनों को लेकर के कोई भी Conclusion बनता है तो उसमें हमेशा आपको जो बचे हुए रहते हैं वो कॉमन होने चाहिए, और बचे हुए कॉमन में भी किसी एक के पास सौ होना अनिवार्य होता है। ये नियम मैं आपको कल बताऊंगा, इसको तब कर पाएंगे। अभी आप सिर्फ एक वाले कर लीजिएगा, और एक वाले मेरे पास शायद कोई क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि एक वाले क्वेश्चन आते नहीं है जेई में, एक वाले क्वेश्चन कभी पूछता नहीं है बेटा, इसलिए दो दो तीन तीन Statement वाले हैं। फिलहाल मैंने जो आपको नियम समझाया है, मुझे एक बार ये बता दीजिए, आप सबको नियम क्लियर हो गया ना? ये ये जो नियम आपको मैंने हंड्रेड 50 Rule समझाया, क्लियर हुआ? थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट कुछ समझ आया बेटा? ठीक है, दो दो नियम वाले आपको कल बताएंगे, दो Statement वाले, तीन वाले बताएंगे कल आपको। फिलहाल ये क्लियर हुआ ना नियम जो था आपका Syllogism में, यूनिवर्सल देखना हंड्रेड परसेंट श्योर, यानी ऑल होगा और कोई नहीं होगा, पार्टिकुलर में कुछ होगा कुछ नहीं होगा, ठीक है, ये वाले होंगे, समझ पा रहे हैं? यहाँ लिख लीजिएगा इससे, अरे यार यहाँ लिख लीजिएगा इससे कम, कहाँ गया, इसको हटाओ पहले। यस, जो नियम था वो ये था, यहाँ पर लिखा था ना आपका, एक सेकेंड, यहाँ पर से कम कर लेना साथ में यहाँ, क्योंकि नोट्स बनाएंगे ना तो कम, हंड्रेड परसेंट से कम ये हो जाएगा। इसके बाद आप ये भी सीख गए किसको पचास किसको सौ कैसे देने हैं, तो आपको पहले वाले को पचास सौ देने हैं, सभी और कुछ देख के, सभी और कोई नहीं को सौ देने, कुछ और कुछ नहीं को पचास, दूसरे वाले को प्लस माइनस देख के नंबर देना है। चेक कैसे करना है, कथन देखना है और निष्कर्ष देखना है। कथन के पास सौ है तो निष्कर्ष में सौ वाला सही हो जाएगा, कथन पे सौ है निष्कर्ष में पचास वाला सही होगा, इधर पचास है इधर पचास वाला सही होगा, अगर इधर पचास है इधर सौ वाला सही नहीं होगा। याद रखने के लिए ट्रिक बता दिया, आमदनी और खर्चा देख के कर लेंगे आप, ठीक है। प्लस से प्लस बनेगा, माइनस से माइनस, अगर दो है तो प्लस प्लस मिलके प्लस बनता है, प्लस माइनस से माइनस, दोनों माइनस से कोई रिलेशन नहीं बनता, ये आपको ध्यान रखना है। बस इतना आपको बेटा, इतना कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ आया हो तो आप सेशन को लाइक जरूर कर देंगे और इसके नोट्स बना लीजिएगा। अभी मैंने सिर्फ आपको एक Statement वाले बताए हैं, कल मैं आपको दो Statement वाले, तीन Statement वाले जितने रहते हैं ना सभी बता दूंगा। तो कल आपका Statement Conclusion वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट आपका कवर हो जाएगा कल, ये वाला पार्ट, ये वाला, ठीक है। और परसों से आपका फिर ये आइदर और का कॉन्सेप्ट चलेगा, उसके बाद पॉसिबिलिटी का कॉन्सेप्ट चलेगा, फिर हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। बस जो नियम आपको बताए हैं ना बेटा उसको ध्यान रखेंगे। सर मॉर्निंग में क्लास लीजिए बेटा, अब आपकी क्लास दिन में हुआ करेंगी कम से कम कम से कम पांच क्लास, बल्कि पांच छह, जिसमें फर्स्ट ईयर की रहेगी, फर्स्ट सेमेस्टर की मैथ की क्लास लाइव होगी, थर्ड सेमेस्टर की मैथ की क्लास और सोम की क्लास होगी, साथ में रिकॉर्डेड लेक्चर रहेंगे एच एच एम और सी टी के। इसके अलावा फिफ्थ सेम की जो क्लास है सर्वे और सॉइल है, साथ में अर्थक्वेक चलेगा ऐप पर। ये तीन क्लास फिफ्थ सेम की ऐप पर चलेंगी, छह छह सात क्लास रोज हुआ करेंगी। तो मुझे टाइम बनाना एक टाइम शेड्यूल, पहले मैं उसको फॉलो कर लूँ तीन चार दिन, फिर आपके सामने टाइम टेबल आपको देंगे, ठीक है। कम से कम फॉलो कर लें उसे, तीन चार दिन रूटीन बन जाएगा, तब आपको टाइम टेबल बता देंगे इस टाइम को फॉलो करना है। तब तक अपने यहाँ इन्वर्टर सेटअप करा लेंगे, क्योंकि अभी लाइट बहुत परेशान करती है, कभी लाइव स्टार्ट किया फिर लाइट चली जाती है बीच में, मौसम खराब चल रहा है, बरसात का मौसम है, थोड़ी सी दिक्कत हो जा रही है। जैसी सेटअप हो जाएगा इन्वर्टर का भी, फिर आपका टाइम टेबल आपको बता दिया जाएगा। छह सात क्लास रोज लिया करूंगा मैं अब, ठीक है, पर डे। हाँ क्लास ये वाली डेली होगी, लेकिन क्लास का टाइम थोड़ा कम किया है, आज थोड़ा सा चालीस पचास मिनट का लेक्चर हो गया, कल से तीस से चालीस मिनट होगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझते रहना और थोड़ा स्पीड अपनी मेंटेन रखना, कल से थोड़ा क्विक चलेंगे, ठीक है, तेजी से चलेंगे, क्विक फायर, बहुत बढ़िया। हाँ डेली क्लास होगी reasoning की बेटा, जरूर होगी। चलिए।